जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, वो ही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। दोस्तों, आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जिसे दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे वैल्यूएबल स्पोर्ट्स ब्रांड कहा जाता है। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं नाइकी के बारे में। नाम तो सुना ही होगा। दोस्तों, नाइकी कंपनी की शुरुआत फिल नाइट ने की थी। एक्चुअली एक बार जब वो स्टैनफोर्ड से एमबीए कर रहे थे, तब उन्हें स्मॉल बिजनेस और मार्केटिंग प्लान पे एक असाइनमेंट मिला था और क्योंकि उन्हें स्पोर्ट्स में बहुत इंटरेस्ट था तो उन्होंने उसमें शू बिजनेस के बारे में लिखा था। और अपने इस आइडिया को असलियत में बदलने के लिए वो पढ़ाई करने के बाद जापान चले गए और वहां पे उन्होंने टाइगर के एक बहुत अच्छी क्वालिटी के जूते देखे जो कि ओनित्सुका नाम की एक कंपनी बनाती थी। और फिर फिल ने ओनित्सुका कंपनी के मालिक से एक मीटिंग रखी और उन्होंने ये बताया कि वो एक ब्लू रिबन स्पोर्ट्स कंपनी के मालिक है और वो उनकी कंपनी के जूतों को बेचना चाहते हैं। एक्चुअली में उस समय फिल ने ऐसी कोई कंपनी बनाई ही नहीं थी, वो उन्होंने एट द स्पॉट सोच के बोली थी। और जब उन्हें सैंपल शूज दिए गए तो वो बिल बोरमैन के पास आ गए, जो कि उनके ग्रेजुएशन के टाइम पर उनके स्पोर्ट्स कोच रह चुके थे और उन्हें उन जूतों की क्वालिटी बहुत अच्छी लगी और उन्हें फिल का बिजनेस आइडिया भी पसंद आ गया। और फिर फिल नाइट और बिल बोरमैन ने मिलकर पार्टनरशिप की और फिर 25 जनवरी 1964 को ब्लू रिबन स्पोर्ट्स कंपनी की शुरुआत की। और फिर उन्होंने जापान के ओनित्सुका कंपनी से 300 जोड़े जूते मंगवाए और फिर उन्होंने जूतों को कार की डिग्गी से बेचना शुरू किया। अपने पहले साल में उन्होंने 1300 जूतों के जोड़े बेचे, जिससे उन्हें $8000 का प्रॉफिट हुआ। और फिर 1965 में उन्हें $20,000 का प्रॉफिट हुआ। और फिर 1966 में ब्लू रिबन स्पोर्ट्स ने अपना पहला स्टोर कैलिफोर्निया में खोला। धीरे-धीरे कंपनी बहुत प्रोग्रेस करने लगी और फिर कुछ टाइम के बाद उन्होंने ओनित्सुका से जूते इंपोर्ट करने की बजाय खुद के जूते बनाना शुरू कर दिए। 1971 में कंपनी ने अपना नाम ब्लू रिबन स्पोर्ट्स से बदलकर नाइकी कर दिया। 1980 में कंपनी ने शूज के अलावा क्लोथ्स और ट्रैक सूट्स बनाना शुरू किए, जिससे कंपनी को बहुत प्रोग्रेस मिली। 2015 में कंपनी का रेवेन्यू 30 बिलियन डॉलर्स हो गया। दोस्तों, हमें नाइकी की कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी हिम्मत नहीं छोड़नी चाहिए, हमेशा मेहनत करते रहना चाहिए और हमें सक्सेस जरूर मिलेगी। गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना और हाँ, कमेंट करना मत भूलना। बाय, मिलती हूँ मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.